भाजपा से सेटिंग करके चिराग पासवान अब तेजस्वी यादव को चुनाव हरवाने का मूड बना चुके हैं। और यह खबर इसलिए चलने लगी है क्योंकि अब तक चिराग पासवान ने अपने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया और अब जो कहा जा रहा है उसके मुताबिक चिराग पासवान उपचुनाव में अपना उम्मीदवार उतारेंगे भी नहीं। और उपचुनाव में चिराग पासवान अपना उम्मीदवार नहीं उतारेंगे तब इसका सीधा सा मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी वहां से चुनाव लड़ रही है, इसीलिए इस बार चिराग पासवान पीछे हट गए हैं। और कहीं ना कहीं चिराग पासवान की मंशा यही होगी कि भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाया जाए और तेजस्वी यादव को उपचुनाव में हरवाया जाए। एक बात ध्यान दीजिएगा कि अगर तेजस्वी यादव उपचुनाव में हार जाते हैं तब उनकी पार्टी राज्य के दो सीटों में से अगर एक भी पर हारती है तब सीधे तौर पर सवाल उठेगा, क्योंकि गोपालगंज सीट तो कांग्रेस पार्टी के हिस्से का था, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने तेजस्वी के हिस्से में उस सीट को दिया है और फिर तेजस्वी हारते हैं तो प्रश्न बड़ा खड़ा होगा। दूसरा सवाल अगर मोकामा का है तो मोकामा में राष्ट्रीय जनता दल का 2020 में विधायक बना था और अगर इस बार वहां से राजद का उम्मीदवार या कह लीजिए कि छोटे सरकार की पत्नी नीलम देवी चुनाव हारती हैं, फिर भी सवाल उठेगा कि क्या तेजस्वी यादव पर भाजपा और चिराग पासवान मिलकर भारी पड़ रहे हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
लेक्चर देखो India's most affordable learning app, class six से ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए पढ़ाई का एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जहां है अनलिमिटेड डिजाइन टेस्ट, जिससे होगी एग्जाम की तैयारी पूरी, साथ ही इक्यावन हजार रुपए तक की स्कॉलरशिप जीतने का मौका, भारत के टॉप टीचर से ऑनलाइन लाइव पढ़ने का सुनहरा अवसर। अभी डाउनलोड करें लेक्चर देखो ऐप सिर्फ प्ले स्टोर से। लेक्चर देखो, देखो, पढ़ो और सीखो।
चिराग पासवान को लेकर खबर चल रही थी कि इस बार के उपचुनाव में चिराग पासवान की पार्टी भी चुनाव लड़ेगी, लेकिन जैसा कि सब लोग अंदाजा लगा रहे थे कि चिराग पासवान की पार्टी भारतीय जनता पार्टी के सामने चुनाव लड़ने की कोशिश शायद ही करे, और हुआ भी ऐसा ही। अब तक चिराग पासवान की पार्टी ने उपचुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया और अब अंदर खाने कहा जा रहा है कि चिराग पासवान का मन उपचुनाव में उम्मीदवार देने का भी नहीं है। और इसका कारण बिल्कुल साफ है कि उपचुनाव में गोपालगंज से भी और मोकामा से भी भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही है और दोनों जगह से भाजपा की स्थिति मजबूत है। और कुल मिलाकर चिराग पासवान शायद यह नहीं चाहते कि भाजपा को किसी प्रकार से डिस्टर्ब किया जाए। आप इसको इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि तेजस्वी यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल को चुनाव हराने के लिए चिराग पासवान इस बार के उपचुनाव में अपना उम्मीदवार नहीं दे रहे हैं। राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से बार बार यह कहा जाता रहा है कि चिराग पासवान को भाजपा वाले बेइज्जत कर रहे हैं, लेकिन फिर भी चिराग पासवान बेकार में हनुमान बने खड़े हैं। और शायद उपचुनाव में फिर से चिराग पासवान एक बार साबित करने के लिए जुट गए हैं कि भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी के वह हनुमान ही है।
पिछले दिनों कहा गया कि पांच नाम को चिराग पासवान के पास भेजा गया है, तीन नाम मोकामा के लिए, दो नाम गोपालगंज के लिए, और कहा गया कि ये पांच लोग चिराग पासवान की पार्टी से चुनाव लड़ना चाहते हैं। लेकिन सब कुछ कहा गया कि चिराग पासवान ही अंतिम फैसला लेंगे। अब आज तेरह तारीख है, कल चौदह हो जाएगा, मतलब कि जो नामांकन की तारीख है वो कल खत्म हो जाएगी और चिराग पासवान ने अब तक अपने उम्मीदवार का ऐलान तक नहीं किया। और इसका सीधा सा मतलब निकाला जा रहा है कि चिराग पासवान की भाजपा से सेटिंग हो गई। तेजस्वी यादव को चुनाव हरवाने के लिए, तेजस्वी यादव की पार्टी राजद के उम्मीदवार को हरवाने के लिए चिराग पासवान अपना उम्मीदवार ना उतारकर अंदर खाने भाजपा का समर्थन करेंगे और कहीं ना कहीं हो सकता है कि उपचुनाव में इसका प्रभाव पड़े और अगर उपचुनाव में प्रभाव पड़ेगा तब तेजस्वी यादव की दिक्कत बढ़ सकती है। फिलहाल चिराग पासवान जिस प्रकार की राजनीति कर रहे हैं उसको लेकर यह भी कहा जा रहा है कि चिराग पासवान और तेजस्वी यादव मौजूदा स्थिति में कभी भी एक साथ नहीं मिल सकते हैं। बीच में खबर चली कि चिराग और तेजस्वी में बातचीत हो रही है, तेजस्वी यादव और चिराग पासवान हो सकता है एक साथ आ जाएं, लेकिन अब कहा जा रहा है कि मौजूदा स्थिति में चिराग पासवान जो कर रहे हैं उसको देखकर लगता है कि किसी भी कीमत पर चिराग पासवान तेजस्वी यादव के साथ जाने को तैयार नहीं होंगे। बाकी आपको क्या लगता है कि चिराग पासवान का चुनाव ना लड़ना तेजस्वी के लिए महंगा पड़ेगा या तेजस्वी के लिए फायदा दिलाएगा, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो कुछ नई जानकारी, जो कुछ नया अपडेट इससे जुड़ा हुआ आएगा वो तमाम जानकारी जनता जंक्शन के माध्यम से हम आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो शेयर कीजिएगा, जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।